सबके जहन में सवाल है कि आखिर विराट रामायण मंदिर कब तक तैयार होगा बिहार में। आप इतना बड़ा भव्य मंदिर बना रहे हैं, ये प्रोजेक्ट कब तक पूरा होगा?
ऐसा है इसका जो मुख्य काम था भूगर्भ का, ज़मीन के नीचे सौ फीट तक जा कर के करीब साढ़े तीन हज़ार पाइल खड़े किए गए हैं स्तंभ ज़मीन के अंदर। ऊपर भी बहत्तर फीट ऊंचा जाना है, चार अठारह फीट प्लिंथ है, फिर नीचे अठारह फीट अठारह फीट अठारह फीट करके तीन मंजिला है। यानी मंदिर में पूजा पाठ प्रारंभ हो जाएगा। ये हम लोग मानकर चलते हैं कि 2026 के आखिर में या 2027 में यह काम पूरा हो जाएगा।
कैसे दिमाग में आया इतनी बार?
नहीं, ऐसा है, एक दिन आरती के समय शाम में मुझे लगा कि यहाँ तो hanuman जी छोटे स्थान पर हैं, hanuman जी विराट हैं लेकिन स्थान छोटा है। तो मुझे लगा कि अब इनकी इच्छा हो रही है कि कोई विराट रूप धारण किया जाए। सोचेंगे कि इतना रुपया और अभी हमारे पास कम साधन है तो बनेगा नहीं। इतनी hanuman जी में आस्था है कि जितना पैसा जब चाहिए वो आ जाएगा। और सबसे बड़ा शिवलिंग भी बैठ रहा है जो समझिए तैंतीस फीट ऊंचा और तैंतीस फीट गोला।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना।
तो मेरे साथ हैं acharyakishorkunal जी, जो विराट राम मंदिर का, रामायण मंदिर का निर्माण करा रहे हैं। बहुत ही विशालकाय मंदिर होगा, बहुत ही उसकी ऊंचाई होगी, कितना लंबाई, लंबाई कितनी होगी, क्या उसका होगा स्वरूप, उस पर बातचीत करेंगे और कब तक तैयार होगा, क्योंकि सबके जहन में सवाल है कि आखिर विराट रामायण मंदिर कब तक तैयार होगा बिहार में। आप इतना बड़ा भव्य मंदिर बना रहे हैं, ये प्रोजेक्ट कब तक पूरा होगा?
ऐसा है इसका जो मुख्य काम था भूगर्भ का, ज़मीन के नीचे सौ फीट तक जा कर के करीब साढ़े तीन हज़ार पाइल खड़े किए गए हैं स्तंभ ज़मीन के अंदर। तो इसमें मुझे हम लोगों को लग रहा था कि बहुत देर होगी, लेकिन ये काम बहुत रिकॉर्ड समय में पूरा हो गया। बीस जून से हम लोगों ने प्रारंभ किया और मार्च आते आते काम समाप्त हो गया। अब ऊपर हम लोग आ गए हैं, तो ऊपर भी बहत्तर फीट ऊंचा जाना है, चार अठारह फीट प्लिंथ है, फिर नीचे अठारह फीट अठारह फीट अठारह फीट करके तीन मंजिला है। तो बहत्तर फीट बनने में डेढ़ साल का समय हम लोगों ने रखा है। इसका टेंडर भी हो गया है, काम भी शुरू हो गया है। तो डेढ़ साल, अधिकतम दो साल लगेंगे। उसके बाद तीसरे चरण में हम लोग ऊपर शिखर बनाएंगे और बाकी जो बाईस मंदिर है तीन मंजिले तक बनेंगे उनको भी सजा धजा करके मूर्ति बैठा करके मंदिर को फंक्शनल हम लोग कर देंगे, यानी मंदिर में पूजा पाठ प्रारंभ हो जाएगा। ये हम लोग मानकर चलते हैं कि 2026 के आखिर में या 2027 में यह काम पूरा हो जाएगा। केवल शिखर का की सजावट का काम बाकी रहेगा, जिसमें समय लगेगा।
अयोध्या से कैसे जुड़ेगा ये?
अयोध्या से ऐसा है कि अयोध्या से जो जनकपुर के लिए राम जानकी मार्ग बन रहा है, वो हम लोगों के मंदिर का को टच करते हुए, इसका स्पर्श करते हुए बाहर जा, जा रहा है। तो अयोध्या से जो कोई जनकपुर चलेगा वो ये विराट रामायण मंदिर में रुकेगा। और इतना भव्य मंदिर, यह एक हज़ार अस्सी फीट लंबा है, 540 फीट चौड़ा है, 270 फीट ऊंचा है, इसमें 22 मंदिर हैं, 12 स्तंभ हैं, सबसे ऊंचे स्तंभ शिखर 12 शिखर हैं, सबसे ऊंचे शिखर की ऊंचाई 270 फीट है। उसके बाद जो दूसरा है वो एक सौ अंठानवे फीट 200 फीट करीब है। चार शिखर जो हैं वो एक सौ अस्सी फीट है। ये छः शिखर ऐसे हैं जिनमें 270 का तो कोई हिंदुस्तान में है नहीं, और दो सौ एक सौ अंठानवे का भी केवल तंजाउर में जो है बृहदीश्वर मंदिर वह है, और एक सौ अस्सी फीट में शायद एक जगन्नाथ मंदिर आएगा। तो छः शिखर हम लोगों के ऐसे हैं जो देश के सबसे बड़े शिखरों में है। अयोध्या में जो बन बन रहा है एक सौ इकसठ फीट का बन रहा है, हम लोग दो सौ सत्तर फीट का बना नहीं, ऐसा है, एक दिन आरती के समय शाम में मुझे लगा कि यहाँ तो hanuman जी छोटे स्थान पर हैं, hanuman जी विराट हैं लेकिन स्थान छोटा है।
ये कैसे दिमाग में आया इतनी बार?
तो मुझे लगा कि अब इनकी इच्छा हो रही है कि कोई विराट रूप धारण किया जाए। उसी विराट रूप धारण करने में विराट रामायण मंदिर की प्रेरणा दी कि ये विराट रूप धारण करते, इसलिए नहीं ऐसा सोचते नहीं है तो पाँच सौ हज़ार करोड़ रुपया लगेगा, लेकिन यदि हम सोचेंगे कि इतना रुपया और अभी हमारे पास कम साधन है तो बनेगा नहीं।
hanuman जी ने आपको एक तरह से प्रेरणा दी। कितने का प्रोजेक्ट है ये?
इतनी hanuman जी में आस्था है कि जितना पैसा जब चाहिए वो आ जाएगा। और हम लोग कोई जो कुछ लेते हैं सब वाइट लेते हैं, चेक लेते हैं। और इस मंदिर के निर्माण के लिए हम लोगों ने भी चंदा लिया भी नहीं है। अब जब ऊपर का काम लोगों को दिखने लगेगा कि इतना बड़ा मंदिर बन रहा है, तब हम लोग पब्लिक से अपील करेंगे। और वो भी हम लोग कैश नहीं लेते, दस हज़ार रुपये से ज़्यादा, जो जो देश का नियम है सब पारदर्शिता के साथ काम करते हैं। लेकिन hanuman जी में आस्था, इतने बड़े प्रोजेक्ट सब हम लोगों के हुए, कैंसर संस्थान हो, वात्सल्य हो, रोज़ आठ दस हज़ार आदमी को अयोध्या में भोजन करा रहे हैं, सब hanuman जी की कृपा से चल रहा है, इसलिए उनकी कृपा से ये भी बन जाएगा।
तो hanuman जी की प्रेरणा से बिहार में देश का सबसे बड़ा भव्य रामायण मंदिर बन रहा है। तो hanuman जी की प्रेरणा है, उन्हीं की प्रेरणा से ये काम acharyakishorkunal जी कर रहे हैं।
सबसे बड़ा शिवलिंग भी बैठ रहा है, जो समझिए तैंतीस फीट ऊंचा और तैंतीस फीट गोला। ये हम लोगों ने एक ब्लैक ग्रेनाइट की चट्टान खरीद करके तिरुचनापल्ली ज़िले से महाबलीपुरम में भेजा है, जहाँ वो सहस्रलिंगम बन रहा है। इतना बड़ा शिवलिंग भी देश में नहीं है, वो भी इसमें स्थापित होने जा रहा है।
तो ये सपना बहुत जल्द पूरा होने वाला है। 2026 के आखिरी महीने में या 27 तक ये मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप देश का सबसे बड़ा भव्य रामायण मंदिर का दर्शन करने बिहार आ सकेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि उस मंदिर का दर्शन करने के साथ ही आप वहाँ से सीधे अयोध्या तक जा सकते हैं, प्रभु राम की नगरी में जा सकते हैं, या प्रभु राम की नगरी में उनका दर्शन करने के बाद सीधे रामायण मंदिर पहुंच सकते हैं।
और यहाँ से सीतामढ़ी होते हुए जनकपुर जा सकते हैं।
सीतामढ़ी
सीतामढ़ी में सीता जी के जन्म स्थान, वहाँ भी हम लोग जानकी जन्म स्थान मंदिर बनवा रहे हैं। बिहार सरकार से हम ही लोगों को एक काम मिला है, तो जानकी जन्म स्थान मंदिर में फिर दर्शन करके जनकपुर लोग जाएंगे।
वो कितना बड़ा मंदिर होगा?
वह हम लोग उनके जन्म स्थान यानी जो सीता कुंड है उसमें बना रहे हैं। तो चूँकि वो तालाब में बना रहे हैं तो वो उतना बड़ा नहीं होगा जितना बड़ा यह है, लेकिन उसको भी भव्य हम लोग और ख़ास करके आकर्षक बना रहे हैं। और उसकी एक विशेषता और यहाँ तो हम लोग कंक्रीट का बना करके इसमें संगमरमर या जो होगा क्लैडिंग करेंगे, अलग से लगाएंगे। वहाँ हम लोग पत्थर का ही मंदिर बना रहे जा रहे हैं, वो भी काम दो चार महीने में प्रारंभ हो जाएगा।
तो आप सुन रहे थे acharyakishorkunal को, जो एक ऐतिहासिक काम करने जा रहे हैं। तो आप इंतजार करिए 2-3 साल और, फिर आप उस मंदिर का दर्शन कर सकते हैं।